जो जुद्ध लड़े मैदानों में वो इंसान बीर कहा जाए जो जुद्ध लड़े अपने मन से वो महाबीर हो जाए मित्रो नमस्कार मैं नरिश कुमर अपने क्टुब चैनल बिहारी लाज से मित्रो आज हम लोग भगवान महाबीर की जो जैन प्रमप्रा के 24 में एवं अंतीम तिर्थंकर थे उनका जन अस्थान कुंडल पूर ग्राम जो बैसाली में स्थित है की योगर जा रहा है आज वहाँ भब आविजन किया गया है जहां धर्म के जानकार और जैन धर्मा लंबी एवं अन्य बिभिन धर्मों के लोग वहाँ पहुंच रहे हैं लोगों का जमखट है यह देखिए भगवान महाबीर का जन अस्थान का मुख द्वार अब इसमें हम प्रवेश करेंगे और यह रास्ता कुंडलपूर ग्राम की ओर जा रहा है हम उसर बर रहे हैं मित्रों देख रहे हैं और यह देखिए भगवान महाबीर की आज जो जैनती है उसका एक भब जुलुस जिसमें उनकी जहांकी निकाली गई है मित्रों आपको मालुम होगा है कि भगवान महाबीर का जन इसा से पाउंसो निराड़ में बर्स पुर्व वहा था और आज ही के दिन मित्रों आज ही के दिन यानि चैत्र सुकल तिरुदसी को मित्रों यह देखिए जैन धर्म के मानने वाले लोग चल है हब जुलुस है जो इस इलाके में काफी फौहली से निकाला गया है और यह जुलुस आगे की और बढ़ रहा है जहां भगवान महाबीर जर्म लिये थे और भब मंदीर है मित्रों आपको मालूम ही होगा कि भगवान महाबीर राजा सिद्धार्त और माता तृसला के पुत्र थे और वो तीस वर्स के वस्था में राज महल उन्होंने त्याग दिया था मित्रों यहीए मंदीर है यहीं मंदीर ही जहां भगवान महाबीर का जन्म हुआ था और यह देखिए उनके धर्मालंबी काफियु संख्या में देश के विविन हिस्से से पहुँचे हैं जो भगवान महावीर की अराधना कर रहा है और कामना कर रहा है कि इस्वर देशी नहीं बिश में सांती प्रदाम करें जिससे मानव जाती का कल्यान हो और मानव विकास की ओर बरहें मित्रों भगवान महावीर का संदेश आज भी प्रासंगिक है अगर उनके धर्म के इसाब से चले तो निश्चित तोर पर सबों का कल्यान होगा भगवान महावीर का सिधान था कि सर्बोदय एबं सामबादी सिधान्त स्वस्त समाज और रास्निर्मान के साथ ही विश्च एकल्यान का या एक परमुख अस्तम माना गया मित्रों भगवान महावीर आज भी प्रासंगिक है आज भी प्रासंगिक है अगर उनके विचार समचले तो हर जगा अमायन सांती से लोग रहेंगे और विखास के तो लिजिए मित्रों एक उनके धर्वालम भी अपना विचार ब्यक्त कर रहा है तो सुनियो कि अगर्वान महावीर की जन्मिस्थली जो बिश्व को अहिंसा का मार्ग दिखाये थे आज हम लोग यहां प्राइब कर रहे हैं और साथ ही चाहेंगे की मानब जो है जो है जो है पुजारी और यह धर्म जो है इस विश्विश्व पर अपना लोगों को संदेश के लोग अहिं सब लोग को मानवता परोक्तार की भामना से परिफुन में जैसा कि भरवान महावीर का संदेश था हम लोग भी उनकी वानी को और लोगो तक परोकाने के प्रियास करें धन्यवाद है अधित्य प्रकार्ष नगटिया गंस आया हम और इस अधर्थी पे आज के दिन अ हुआ है महविट जी के लिंद्खी परम आया पर मले अच्छा लगा और ये इसे घृ क्योल ये आपी आम किसी शया की इसे प्रावन मिन को यहां पर आया और अच्छा लगा आज में आपाज आने का वहाँ मैं आए दरम हमका में आखर दरम का मेसेश ता बंई विश्व को नहीं रादेश का मेसेश के लिए और यदू लगता जिए विष्टे हों है अज पुड़े विष्टर। वात्ज़ तर्म हम रोगे है थे खणिते गाये हम लोगे हैं वह होस्त प्रहए początku प्रद्ध करें में था हुआ है हुआ हुआ है अरे राथ से या लोगे है। ल को बेगी है गाते ही है। दोनों संत का बानिये हैं वो दिस पटल पर अबसक है अरे राज से आना हुआ जिला मोतिहारी पड़ता है जो मैं यहाँ बैसाली में महावीर जो जन्मस्तली है वहां मैं उनके दर्षन करने आहां हूँ जो महावीर जी की जो जन्मस्तली महावीर बुद्ध की यहीं पेर जन्म हुई थी जो लिख्यात है आज के रुज यहाँ झेल Kids ओने gen și Pra प्रुटि जो भी बिष्वस्पतल पर अश्चांति है, लिए ए जुद्सलाय कहीं कुछ है इसमें भगवान महाभीर की बानी कहा तकय क्त प्रासंगिक है आपने निधर में महावीर की बानी जो है, अभी जो इस्तिती गुजर्मरिय देश के, वी सुका जो गुजर रही है, तो महावीर का अगर बानी का अनुवाइज उप पर एक और उनके धारा पर चले, उनकी रास्ते पर चले, तो जितनी भी आसांतिया विस्च में फहले हूई है, वो आसंतिया तुम हो जाएंगी, दूर हो जाएंगी. मैं आखे देन भारते देन प्रेक्ट का शीमेर वाइस्प्रिकेंट हुए। और देन समाझ से जुड़ा हुए। हमागी कारे करता हुए। मेरे प्यटे अंकापार हाजिपुर में से तुमे में सालियान करता हुए। चीमेर appelle आखेटी का शेक्पनी को ज्यूर में एाखेटी प्याटी प्राणी वानम्य quan भाईस्प्री कि दॉका प्राण से से प्रादिपूँ इससे लोगों में ट्रया की तरशी आहे तो इंकी रुख्शा करना और कुसी परवा दूज स्थी पुणना वेना कमी किन दो देना और जितने अर्शी आज़गों विखिए हैं उनकिसे रहते हैं पर समान के तो दुन समान पर वह भी यह नोहीं है झाल